हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल yahoo baba पे। ये हमारा JavaScript से रिलेटेड 104 tutorial है और इस वीडियो कोर्स में आप सीखने वाले हैं JavaScript की की प्रॉपर्टी। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमारे पास है कीबोर्ड, और कीबोर्ड जो होता है वो हमारे कंप्यूटर सिस्टम का एक इनपुट डिवाइस होता है जिसकी हेल्प से हम अपने कंप्यूटर सिस्टम में कुछ भी राइट कर सकते हैं। अब यहाँ पर हमारे को करना क्या है, हम चाहते हैं कि यूजर जब भी कुछ राइट कर रहा हो तो हमें पता लग जाए कि यूजर ने कौन सी की प्रेस की है। या फिर हम ऐसा भी कुछ कोड करना चाहते हैं कि यूजर जब भी पर्टिकुलर कोई भी की प्रेस करे, जैसे एरो की प्रेस करे या फिर एंटर प्रेस करे, बैक स्पेस प्रेस करे, तो हमारे को कुछ पर्टिकुलर कोड करना है। तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पर आती है की प्रॉपर्टी। देखिए, जो ये की प्रॉपर्टी है ये पर्टिकुलर कीबोर्ड इवेंट के साथ ही चलती है, और कीबोर्ड इवेंट भी कौन सा, सिर्फ ऑन की डाउन। जब भी हम इस की डाउन इवेंट को यूज करेंगे तभी हम इस की प्रॉपर्टी का यूज कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं प्रैक्टिकल और देखते हैं कि इस प्रॉपर्टी का हम यूज कैसे कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए, मैंने अपना वेब एडिटर ओपन कर लिया और यहाँ पर एक बेसिक एचटीएमएल का डॉक्यूमेंट भी बनाया। अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, मेरे को चाहिए सबसे पहले एक इनपुट बॉक्स और उसी पे मैं गेट करने वाला हूँ कि यूजर ने कौन सी की प्रेस की है। तो उसके लिए मैं यहाँ पर आकर सबसे पहले अपना एक इनपुट बॉक्स ले लेता हूँ। ये देखिए, मैंने इसकी टाइप ले ली टेक्स्ट, और यहाँ पर इसको एक आईडी भी लगा देता हूँ। इसका नाम मैं दे रहा हूँ माई इनपुट। अब माई इनपुट आईडी को ही टारगेट करके मैं अपना JavaScript का कोड करूंगा। तो देखिए, मैं यहाँ पर आया और मैंने लिखा स्क्रिप्ट टैग, और स्क्रिप्ट टैग के अंदर सबसे पहले मैं अपना टारगेट करूंगा माई इनपुट को। तो उसके लिए मैं लिखता हूँ डॉक्यूमेंट क्वेरी सिलेक्टर, और मेरे सिलेक्टर का नाम है माई इनपुट। उसके बाद मुझे इस पर इवेंट लगाना है। मैं चाहता हूँ कि यूजर जब भी इस पर की डाउन करे तो मुझे ये पता लग जाए कि उसने कौन सी की प्रेस की है। तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पे जो मेथड आता है उसका नाम है ऐड इवेंट लिसनर। इसकी हेल्प से ही मैं इस पर इवेंट लगा सकता हूँ। तो यहाँ पर हमारे इवेंट का नाम है की डाउन। अब यूजर जब भी की डाउन करेगा तो यहाँ पर हमारे पास एक अनोनिमस फंक्शन रन हो जाएगा। ये देखिए, यहाँ पर मैंने एक फंक्शन क्रिएट कर लिया। अब इस फंक्शन के अंदर मुझे क्या करना है, मैं चाहता हूँ कि यूजर जब भी कोई की प्रेस करे तो मुझे कंसोल में पता लग जाए। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले यहाँ पर एक वेरिएबल बना लेता हूँ और उसका वेरिएबल ले लेता हूँ टेक्स्ट, और इसके अंदर एक पहले मैसेज प्रिंट करता हूँ, you pressed button, और इसी के साथ यहाँ पे कॉन्कैटिनेशन का साइन। अब मेरे को यहाँ पर अपनी की प्रॉपर्टी को यूज करना है, तो उसके लिए मुझे यहाँ पर एक इवेंट वेरिएबल की जरूरत पड़ेगी। तो उसके लिए मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, जो ये मेरा फंक्शन है यहाँ पर एक मैं वेरिएबल ले लेता हूँ, जैसे ई। आप पूरा इवेंट भी लिख सकते हैं, मैं ई ही लिख रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा ई डॉट की, जो कि हमारी प्रॉपर्टी का नेम है। ये देखिए, तो जो भी यूजर की प्रेस करेगा वो हमारी आ जाएगी इस वाली प्रॉपर्टी के अंदर, जो मैंने इस वेरिएबल के अंदर स्टोर करा दी है। अब इसी को मैं अपने कंसोल में प्रिंट कर देता हूँ और वेरिएबल का नाम है टेक्स्ट। ये देखिए, यहाँ पर एक काम मैं और भी कर देता हूँ। मैं चाहता हूँ कि यूजर जब भी की प्रेस करे तो पुराना वाला मैसेज क्लियर हो जाए। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं कंसोल को क्लियर भी कर देता हूँ।
ये देखिए, तो एक बार मैं आपको कोड समझा देता हूँ मैंने क्या किया। सबसे पहले मैंने टारगेट किया अपने इनपुट बॉक्स को और मैंने उस पर इवेंट ऐड करने के लिए यहाँ पे मेथड यूज किया ऐड इवेंट लिसनर, और मैंने कहा जब भी यूजर की डाउन करे इस पर तो यहाँ पर ये फंक्शन चल जाएगा, अनोनिमस फंक्शन। ये सबसे पहले कंसोल को क्लियर करेगा, फिर इस वेरिएबल में एक मैसेज स्टोर करा देगा जो भी यूजर ने की प्रेस की है। उसके बाद हम इसी मैसेज को कंसोल में प्रिंट कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए यहाँ पर मेरा इनपुट बॉक्स आ चुका है। इसको मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ और यहाँ पर राइट क्लिक करके कंसोल भी ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने किया इंस्पेक्ट और देखिए यहाँ पर ये मेरा कंसोल बार मैंने टैब ओपन कर लिया। अब यहाँ पर मैं कोई की प्रेस करता हूँ, देखिए जैसे मैंने प्रेस किया ए, तो देखिए यहाँ पर लिखा आ गया आपने ए प्रेस किया है। अब मैं यहाँ पे प्रेस करता हूँ एस, तो देखिए एस आ गया। और अगर मैं यहाँ पे प्रेस करता हूँ कंट्रोल, तो देखिए यहाँ पर कंट्रोल की जैसे मैंने प्रेस की तो यहाँ लिखा गया कंट्रोल। अब मैं ऑल्ट को प्रेस करता हूँ तो देखिए यहाँ पर लिखा गया ऑल्ट। मैं इसके अंदर दोबारा जाता हूँ और यहाँ पर मैं अपनी विंडोज़ की को प्रेस करता हूँ तो देखिए यहाँ पर मेन्यू भी ओपन हो गया और यहाँ पर आप देख रहे होंगे यहाँ पर लिखा गया मेटा, क्योंकि मैंने आपको पिछली वीडियोस में बताया था कि विंडोज़ की को ही हम मेटा की बोलते हैं। इसके अलावा यहाँ पर मैं आता हूँ और देखिए मैं प्रेस करता हूँ एंटर, तो देखिए यहाँ पर आ गया एंटर। अगर मैं यहाँ पर बैक स्पेस प्रेस करूँगा तो देखिए यहाँ लिखा गया बैक स्पेस। और अगर मैं इसमें जाकर कोई अर्थमेटिक साइन वाला कीबोर्ड दबाता हूँ, जैसे मैंने प्लस को प्रेस किया तो यहाँ आ गया प्लस। तो आप देख रहे हैं कि मैं जो भी की प्रेस कर रहा हूँ उसी का साइन हमारे को यहाँ पे पता लग रहा है। तो यही फायदा होता है इस की प्रॉपर्टी का कि हम इसकी हेल्प से ये पता लगा सकते हैं कि यूजर ने की कौन सी प्रेस की है। अब यहाँ पे क्वेश्चन उठता है कि इसका हमारे को फायदा क्या है, हम इससे क्या प्रोग्राम बना सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैं आपको एक एग्जाम्पल से इस की प्रॉपर्टी को यूज करना सिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैं क्या करता हूँ, जैसे ये मैंने इनपुट बॉक्स लिया है, इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पर एक डिव ले लेता हूँ जिसपे मैं आईडी लगा देता हूँ बॉक्स। ये बॉक्स खाली रहेगा, इसके अंदर कुछ लिखना नहीं है। इसकी थोड़ी सी स्टाइलिंग कर लेता हूँ और इसको विड्थ और हाइट सेट कर देता हूँ, जैसे देखिए हंड्रेड पिक्सल। इसको एक बैकग्राउंड कलर भी दे देता हूँ जैसे ग्रीन। अब इसके बाद मुझे क्या करना है, मैं यहाँ पर कुछ ऐसा कोड करना चाहता हूँ कि यूजर जब भी कोई एरो की प्रेस करे, left arrow, right arrow, up arrow या डाउन एरो, तब मैं अपने इस बॉक्स को मूव करना चाहता हूँ। अगर यूजर राइट एरो को प्रेस कर रहा है तो मैं चाहता हूँ कि जो हमारा बॉक्स है वो राइट साइड पे मूव होने लग जाए, और जब लेफ्ट की को प्रेस करे तो ये बॉक्स लेफ्ट साइड पे मूव होने लग जाए। बिल्कुल इसी तरह से अगर यूजर डाउन की को प्रेस कर रहा है तो मैं चाहता हूँ कि बॉक्स डाउन साइड पे मूव होने लग जाए, और अगर अप की को प्रेस करे तो मैं चाहता हूँ कि ये बॉक्स अप साइड पे मूव होने लग जाए। तो उसके लिए मुझे यहाँ पे क्या करना है, मुझे सबसे पहले टारगेट करना है अपनी बॉडी टैग को, क्योंकि बॉडी टैग पर ही अब मैं अपनी की डाउन इवेंट को लगाने वाला हूँ। तो उसके लिए मुझे को सबसे पहले टारगेट करना है डॉक्यूमेंट में क्वेरी सिलेक्टर, और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ बॉडी, क्योंकि यहाँ पर मैं बॉडी टैग को ही टारगेट करने वाला हूँ। और मैंने यहाँ पर कहा कि अगर यूजर कभी भी इस पर की डाउन करे तो मुझे यहाँ पर यह पता लग जाए कि यूजर ने कौन सी की प्रेस की है।
तो सबसे पहले मैं इसी को आपको शो करता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ पर आता हूँ और मैंने जो पेज को जूम किया हुआ है इसको मैं जूम आउट कर देता हूँ। ये देखिए, तो देखिए यहाँ पर अभी मैंने एस्केप की प्रेस की है तो यहाँ पर एस्केप लिखा आ गया। अब मैं यहाँ पर देखिए एरो की को जब प्रेस करता हूँ तो यहाँ पर देखिए अपर एरो वाली साइड में यहाँ पर आ गया एरो अप, और अगर मैं यहाँ पर जाकर राइट एरो की को प्रेस करता हूँ तो यहाँ लिखा आ गया एरो राइट, और अगर मैं लेफ्ट एरो की को प्रेस करता हूँ तो लिखा आ गया एरो लेफ्ट, और अगर डाउन की को प्रेस करूंगा तो यहाँ लिखा आ गया एरो डाउन। तो मैं इसी नेम को यूज करके अपना आगे का कोड करने वाला हूँ। तो देखिए उसके लिए मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर ये जो हमारा वेरिएबल है इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मैं सीधा ही इस की को ही यूज़ कर लूँगा और इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। और यहाँ पर मैं यूज़ करता हूँ अपना स्विच केस। ये देखिए इस एक्सप्रेशन में आकर मुझे यहीं पर अपनी की को पेस्ट कर देना है। ये देखिए अब यूज़र कोई भी की प्रेस करेगा तो मुझे इसके केस बनाने हैं अलग अलग। बेसिकली मैं चार केसेस बनाऊंगा, एक राइट एरो के लिए, लेफ्ट एरो के लिए, अप एरो के लिए और डाउन एरो के लिए। तो देखिए उसके लिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ, यहाँ पर एरो राइट के लिए बना रहा हूँ, तो उस की का नाम क्या प्रिंट हो रहा था, एरो राइट, तो उसी को मैं यहाँ पे डाल लेता हूँ। बिल्कुल इसी तरह से मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर एरो लेफ्ट के लिए बना लूंगा। ये देखिए मैंने इसे फोर टाइम्स पेस्ट कर दिया। अब मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ arrow left, arrow down, arrow up. अब मैं चाहता हूं कि जब यूजर एरो राइट को प्रेस करे तो ये मूव हो जाए राइट साइड में, तो उसके लिए मुझे यहाँ पर एक वेरिएबल भी लेना पड़ेगा। तो वेरिएबल जो है मैं यहाँ पर बाहर लेके जा रहा हूँ। जब भी यूजर पेज को ओपन करेगा तो यहाँ पर दो वेरिएबल्स को मैं एक वैल्यू असाइन करने वाला हूँ जीरो। तो देखिए वो वेरिएबल्स के नाम होंगे, एक का नाम मैं ले रहा हूँ लेफ्ट और उसकी वैल्यू असाइन कर रहा हूँ जीरो। इसी के साथ मैं एक दूसरा वेरिएबल ले लेता हूँ जिसका नाम मैं ले रहा हूँ अप और इसकी भी वैल्यू असाइन कर रहा हूँ जीरो। तो देखिए जब भी पेज ओपन होगा तो इन दोनों की वैल्यू होगी जीरो। अब मेरे को करना क्या है, मैं चाहता हूँ कि यूजर एरो राइट की प्रेस करे तो यहाँ पर मेरे को लेफ्ट में फाइव को प्लस करना है। तो देखिए मैं यहाँ पर left is equal to left plus five, ये देखिए इसका मतलब क्या है कि जो भी लेफ्ट की एग्जिस्टिंग वैल्यू है मतलब कि जीरो, उसमें फाइव प्लस हो जाए और लेफ्ट की नई वैल्यू हो जाएगी फाइव। अगर यूजर दोबारा से इसी की पर प्रेस करेगा एरो राइट पर तो फाइव में फाइव प्लस हो जाएगा, तो लेफ्ट की नई वैल्यू हो जाएगी टेन। बिल्कुल इसी तरह से मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और अगर यूजर एरो लेफ्ट की पर वो प्रेस करेगा तो यहाँ पर मुझे इसे माइनस कर देना है। ये देखिए, और आपके केस में भी मैं ऐसे ही बना लेता हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पर आया और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ अप और इधर भी प्रेस कर देता हूँ अप और इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ। ये देखिए, तो यूज़र अगर डाउन की प्रेस करेगा तो अप में फाइव वैल्यू प्लस होती रहेगी और अगर अप की को प्रेस करेगा तो यहाँ पर उसमें सब्ट्रैक्ट होती रहेगी फाइव की वैल्यू। मैं एक बार इन दोनों वैल्यूज को आपको प्रिंट भी करके दिखाता हूँ कंसोल में। तो देखिए यहाँ पर मैं प्रिंट कर रहा हूँ लेफ्ट की वैल्यू, बिल्कुल इसी लाइन को मैं डुप्लीकेट कर लेता हूँ और यहाँ पर लिख देता हूँ अप, और यहाँ से मैं वेरिएबल का नाम भी चेंज कर रहा हूँ अप। तो जब भी हम की प्रेस करेंगे अब हमारे को पता लग जाएगा कि यूज़र ने यहाँ पर कौन सी की प्रेस की है, राइट, लेफ्ट, अप या डाउन। एक मैं केस और बना लेता हूँ जिसके अंदर मैं यहाँ पर सिर्फ कंसोल में लिख दूंगा, एक मैसेज यहाँ पे प्रिंट करा देता हूँ, अदर की प्रेस्ड। इसका मतलब है यूजर कोई और की प्रेस करेगा अगर इन चारों के अलावा तो ये मैसेज प्रिंट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए मैं यहाँ पर आया और यहाँ पर मैं एरो की को प्रेस करता हूँ, राइट एरो की को। तो देखिए यहाँ पर लेफ्ट में आप देख रहे होंगे यहाँ पर इसमें एडिशन हो रही है। मैं इसको थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ और इसको जूम भी कर देता हूँ। ये देखिए, तो मैं वापस आता हूँ यहाँ पर ब्राउजर में। ये देखिए जैसे जैसे मैं राइट की को प्रेस कर रहा हूँ तो इसमें लेफ्ट की वैल्यू इंक्रीमेंट हो रही है, जिसमें फाइव फाइव का इंक्रीमेंट हो रहा है। और अब मैं यहाँ पर लेफ्ट की को प्रेस करता हूँ तो देखिए ये डिक्रीमेंट होने लगी, इसमें फाइव फाइव का डिक्रीमेंट हो रहा है, मतलब कि वैल्यू कम होती जा रही है। अब मैं यहाँ पर एरो की डाउन वाली प्रेस करता हूँ, ये देखिए तो यहाँ पर अप इंक्रीज हो रहा और अगर मैं अप एरो की प्रेस करूंगा तो यहाँ पर इसका डिक्रीमेंट हो रहा है। तो यही मैं अपने इस बॉक्स पे लगाने वाला हूँ। यहाँ पर मैं क्या करूंगा, जैसे जैसे यूजर राइट की को प्रेस करेगा तो मैं लेफ्ट वैल्यू में इसको यूज करने वाला हूँ। इसका मार्जिन को मैं लेफ्ट को बढ़ा दूंगा और जब भी यूजर एरो डाउन की को प्रेस करेगा तो यहाँ पर मैं अप जो हमारी वेरिएबल है इसकी वैल्यू को यहाँ पर सेट करने वाला हूँ, मतलब कि मार्जिन टॉप बढ़ा दूंगा। और जब भी यूजर अप एरो की को प्रेस करेगा तो वही मार्जिन को मैं माइनस कर दूंगा। मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो उसके लिए मुझे करना क्या है, मुझे टारगेट करना है अपने बॉक्स को। ये देखिए इस पे आईडी लगा हुआ है बॉक्स, इसी को मैं आगे टारगेट करने वाला हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पर आता हूँ और सबसे पहले मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ जिसका नाम ही मैं रख रहा हूँ टारगेट। इसमें मैं टारगेट करने वाला हूँ अपने बॉक्स को। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सिलेक्टर और हमारे सिलेक्टर का नाम है आईडी बॉक्स। ये देखिए मैंने हैश लगा दिया क्योंकि वो एक आईडी है। अब इसी की मेरे को वैल्यू सेट करनी है, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा टारगेट डॉट, मेरे को स्टाइल लगाना है कौन सा, मार्जिन लेफ्ट। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ मार्जिन लेफ्ट और यहाँ पर मुझे लेफ्ट की वैल्यू यूज करनी है। तो यहाँ पर मैंने दो वेरिएबल्स लिए थे लेफ्ट और अप, तो उसी को मैं यहाँ पे यूज करने वाला हूँ। यहाँ पे लिख देता हूँ मैं लेफ्ट, और लेफ्ट के साथ मेरे को यहाँ पर यह भी बताना है कि ये पिक्सल में देनी है वैल्यू या परसेंटेज में। यहाँ पर आप देख रहे होंगे राइट साइड में, यहाँ पर जो वैल्यू आ रही है सिर्फ न्यूमेरिक वैल्यू ही है। यहाँ पर ये नहीं पता लग रहा कि यहाँ पर इसकी यूनिट क्या है, तो उसके लिए मुझे यहाँ पर यूनिट भी देनी होगी। यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ पिक्सल।
मैं चाहता हूँ पाँच पाँच पिक्सल का यहाँ पे इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट हो। बिल्कुल इसी लाइन को डुप्लीकेट कर लेता हूँ मार्जिन टॉप के लिए भी, ये देखिए। और यहाँ पर मैं वेरिएबल यूज़ करूँगा अप। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और मैं यहाँ पर आया, ये देखिए। अब मैं यहाँ पर आकर सबसे पहले राइट एरो की को प्रेस करता हूँ। ये देखिए जैसे जैसे मैं मूव कर रहा हूँ तो आप देख रहे होंगे कि हमारा बॉक्स जो है वो राइट साइड पे मूव हो रहा है। और जब मैं लेफ्ट एरो की को प्रेस करता हूँ तो देखिए ये लेफ्ट साइड पे मूव हो रहा है। और जब मैं डाउन एरो की को प्रेस करता हूँ तो देखिए बॉक्स नीचे आ रहा है। और जब अप एरो की को प्रेस करूंगा तो ये ऊपर जा रहा है। आप देख रहे हैं यहाँ पर आप नीचे वैल्यूज भी देख सकते हैं कंसोल में, ये वैल्यूज इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट हो रही है, ये देखिए। तो ये सब पॉसिबल कैसे हुआ? यहाँ पर मैंने यूज किया है सबसे पहले अपनी की प्रॉपर्टी, क्योंकि इसी से मेरे को पता लगता है कि यूजर ने कौन सी की प्रेस की है। और मैंने हर की के अकॉर्डिंग यहाँ पर कोड भी अलग-अलग किया है, आप देख रहे हैं। तो ये एक छोटा सा एग्जाम्पल था जिसमें मैंने आपको की प्रॉपर्टी का रियल यूज केस दिखाया। आप इस तरह के और भी अपने कोड बना के प्रोग्राम कर सकते हैं।
होप सो आपको ये हमारा वीडियो ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल yahoo baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.